सब्सक्राइब दोस्तों मैं हो पकाश और आप देखरें मिसन एपरोड दोस्तों आज मैं बात करना जा रहा हूं कि कैसे आप कैनेडा जॉब ऑफर अप्टेंड कर सकते हैं हाँ यह उन लोगों के लिए वीडियो है जो लोग एक्सपरस एंटरी में प्रोफाइल जिन्होंने क्रेट कर लिया है और उसके बाद उनका सिवर स्कोर कम है या फिर अपना जॉब ऑफर अप्टेंड करना चाहते हैं अगर वो लोग वीडियो देख रहे हैं जो जिन लोगों ने अभी एक्सपरस एंटरी में प्रोफाइल नहीं बनाया है तो इस वीडियो को यहीं पर स्टाप कर लें इसके लिए माफ भी चाहूँगा दोस्तो सबसे बड़ी बात होती है कि जॉब ऑफर लेना ठीक है अगर आपके बाद जॉब ऑफर है तो आप किसी भी PNP में अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप अपना स्कोरिंग बढ़ा सकते हैं जब आपने एक्सपरस एंटरी प्रोफाइल क्रेट किया होगा तो उस टे आपके 50 points increase हो जाते हैं तो यहां पर points increase करने का एक काफी अच्छा option है और आपकी यहां पर possibility बनती है कि आपको ITA आ जाए ठीक है ITA तो आपको आना ही आना है क्योंकि आपका score more than 450 हो जाएगा अगर आपकी age, education और आपका IELTS score अच्छा है जैसे कि मैं पिछले वीडियो में CRS score कैसे increase करना है और यहां पर हम अपना अभी CRS score कैसे increase कर सकते हैं और Canada job offer कैसे obtain कर सकते हैं, Canada job offer अगर आपको मिल गया है और without express entry भी आप directly अगर आप recruiter से बात करते हैं जो भी company से आपका communication हो रहा है, express entry में भी आपका नहीं हो पाता है तो directly आप अपने employer से बात करके वो लाओ कर सकता है, तो express entry तो आपका immigration के लिए process है अगर आपको job offer मिल जाता है तो उसके बाद भी आप Canada move कर सकते हैं, तो दोस्तों बढ़ते हैं, आगे आगे बढ़ने से पहने सारे विएर से request करूँगा कि चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा और हमेशा like करते रहें, वीडियो क share करें, पर जाना है जहाँ पर आपने cse.gc.ca टाइप कर लेना है, इसके बाद आप यहाँ पर अपनी language select कर लें, language select करने के बाद आपके पास option है sign in और create an account, मैं उमीद कर रहा हूँ आप लोगों ने already account create किया हुआ है, जिन लोगों ने account create नहीं किया है, उसको आप पहले मे यूजर नेम इसमें digitalbaba है, ठीक है और आपने यहाँ पर देखा digitalbaba account आगया यहाँ पर, ठीक है, अब हम यहाँ पर बात करते हैं, job, जब top पर जाएंगे आपके बाद steps है, jobs, immigration, travel, business, ठीक है, यहाँ पर Canada job की बात करें, तो Canadian job bank पर click करेंगे आप, जब Canada job bank पर click करते हैं, ठ ठीक है, तो आपके सामने यह option आजाएगा, job bank की website open होके आजाएगी, देखिए, job bank homepage आगया आपके सामने, थोला सा slow internet, देखिए, यह देखिए, Canada job bank है, और इसमें भी regular कितने jobs हैं, यह jobs भी available हैं, ठीक है, तो आपका lucky day हो सकता है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपके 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 पास option है, job seekers और employers, job seekers पर click करेंगे, अब आप यहाँ पर first time login कर रहे होंगे, तो आपके पास यहाँ पर ID नहीं है, तो ID कैसे create करनी है, तीकिए, ID create करने के लिए आपके पास required क्या क्या चीज़ हैं, मैं बताता हूं आपको, यह main homepage है, आपका job seekers, job bank का, साइन अप नौ इस पर क्लिक करें ठीक है यह प्राइविसी स्टेटमेंट से पढ़ लें काफी लंबा है मैं पढ़ना नहीं चाहता हुई आप लोग इसको डिटेल से पढ़ ले तन एगरी करेंगे वैसे नौमली कोई पढ़ता नहीं है अब देखें यहां पर दो टाइप से चाहिए असाइन नंबर बोला जाता है मेंदर मेडियन नेम एंड बर्थ डेट यह तो कैनेडियन सेटिजन के लिए अगर अभी मैं बात कर रहा हूं उन लोगों के लिए जो फॉरन वर्कर्स हैं उनके लिए सिर्फ एक आप्शन है एक्सपर सेंट्री ओके एक्सपर सेंट इमेल यहां पर देदें आप इसमें आप्शन है आपका पहला है देखिए चार स्टेप हैं यूजए अपना इमेल देना है अपना इमेल देदें वही इमेल दें जो आप बार-बार यूज़ करने वाले हैं ठीक है पैसवर्ट देदें जो आपको याद रहे है ठीक है अब आप जो password दे रहे हैं तो आपके सामने एक green option आगया है, इसका मतलब ये password आपका correct है, ठीक है, और ये इसको acceptable है, सब green है, password confirm, password कर लिया, इसके बाद continue करेंगे, continue करने के बाद आपके पास confirmation code आजाएगा, जिसको आप अपने email पे check करेंगे, ठीक है, मैं अपना email इडी open कर रहा हूं अभी, अब मेरे को यहां पर confirmation code टाइप कर लेना है confirmation code डालने के बाद जो आपके email पर आपको आया है उसको डालने के बाद आप यहां पर continue कर लें continue करने के बाद authentication की बात आती है अब यह जो field है यह है आपका Canadian जो Canadian जो citizen है या आपका permanent resident है उन लोगों के लिए यह चीज है ठीक है आप लोगों के पास यहां पे social insurance number नहीं होगा तो इसके लिए हम यहां बात करेंगे I have an express entry profile number I do not have permanent Canadian social insurance number तो इसके लिए यहां पे आपने click करना है अब बात आती है कि आपके पास यह सबसे पहले आप यहां पे click करेंगे अपना first name last name लिख लेंगे ठीक है अब मैं जो बात कर रहा था express entry profile number and job seeker validation code अब job seeker validation code के लिए जैसे कि आप यहां पे अपने profile में गए थे या अपने यहां पे इसको मैं बताता हूँ आप कैसे करना है देखिए आप अपने account पर जाएंगे ठीक है जैसे आप login करेंगे अपना account पर तो आपके सामने यह option आ जाएगा इस तरीके का यह जो number है यह आपका express entry profile number है ठीक है इसके बाद यहां पे click करें check status and message पे अब यहां पर यह सब चीजें दी गई है अब यहां पर आपने option तीन message आपको आए है अब यहां पर आपका है how to find a job in Canada इस पर click करना है अब इसमें आप यहां पर click करेंगे view this message okay अब यह open करने की बात कर रहे है इसको जो file यह आपका message यह open होगा PDF file में ठीक है okay यह आपको परा message आ गया है यह सब चीजें आ गई है और यह आपको यहां पर बताया गया है कि आप job offer के लिए apply कर सकते हैं okay जाले दूसरा message देखते हैं इसमें हम देखते हैं view this message क्यूंकि किसी एक message में validation code होगा हमारा ठीक है okay इसमें देखें कही validation यह देखिए एक्स पर सेंटरी profile number यह है और job seeker validation code आपको मिल गया है यहां पर आपने messages में चेक करना है तो इसमें आप यहां पर जाएंगे अपने और यहां पर अपना profile number डाल देंगे और इसके बाद job seeker validation code है 4902 ठीक है 4902 और इसके बाद I agree करके continue करेंगे करने के बाद यह आपका process में आ गया है और आपका account यहां पर authenticate कर दिया गया है ठीक है थोड़ा सा slow है देखिए security question आप से पूछे जा रहे हैं यह आपको याद रखने है security question है what is your first name of your first love okay ठीक है security question 2 इसको ध्यान में रखें क्योंकि यह बार बार आपको यार करने होंगे childhood best friend okay इसके बाद father's middle name okay पांच question है total और लाइक question और select कर लें जिसको आपको याद रख सकें ठीक है wedding anniversary ठीक है इसके पाद फिनिश कर लें थोड़ा से यहां पर टाइम लेगा यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है यहां पर इसके एक उप्सिन सेलेट कर लें willing to relocate कि आप कहीं भी relocate होना चाहते है एक city यहां पर प्रोविंस से तरक लिए यहां से select कर लें ठीक के अलबर्टा में नवा स्कोशिया बिटिश गॉल्म्बिया क्युबक अनुटोब नाथ यह स्काश्मिट डिकल लेंविज अक एड़ लेंविज इंड़ लेंविज इंड रखना इसके बाद statics, statical year of birth और इसके बाद current status not employed अगर आप employed है तो employed year of birth 1990 are you full time student? No. Are you receiving employment insurance benefit? No. इसके बाद continue करेंगे ठीक यह आपको profile set up बेंड नमली और इसके बाद आपका skill, skill आपने job title ठीक है retail sales manager ठीक है और इसके बाद आपका experience continue करेंगे ठीक है आपने यहाँ पे अपना data fill up करना है education आपका यहाँ पे आगया secondary education, education आप यहाँ से add कर सकते हैं masters ठीक है ठीक है आप किसी भी चीज़ में masters है आप यहाँ से अपना add कर लें, description में देदें description का नाम, यह मैं भी आप जल्दी जल्दी कर रहा हूं आप यहाँ पर हड़ चीज बड़े ध्यान से कीज़गा क्योंकि यही देखके आपको job offer मिलने वाला है employer आपके cv को नहीं देखेगा employer directly आपके प्रोफाइल को यहाँ पर आप देखेए यह सब चीज़ें आपने add की है इसके बाद active profile profile active कर देंगे तो यह हो गया online your profile was activated ठीक है, अब job bank में जाएंगे हूं let's try this, okay, यह सब done है हमारे पास, okay अब job bank पर click करेंगे अब आप यहाँ पर job search करेंगे ठीक है email id password डालके sign in कर लेंगे उसके बाद आप यहाँ पर job search करेंगे जो भी job search करेंगे आपको यहाँ पर normally जो section है आपका यहाँ पर आप अपना job title है इसको आप search करें यहाँ पर आपके सामने totally जो jobs हैं यह सब आगे है देखे और जैसे job open करेंगे open कीजिए description पढ़ लीजिए कौनसी state map जाना चाहते हैं कहां कहां पर jobs available हैं यह देखे कुछ जो jobs हैं यह third party website से connected है कुछ है directly job match ठीक है job banks related है directly इनसे आप contact कर रही है और कभी कभी क्या होता है कि employee directly आप से contact करता है तो सारी information पर आप phone number email id सब कुछ यहां पर प्रापर तरीके से डालें और आप यहां पर job offer easily obtain कर सकते हैं तो दोस्तो समझ मां आगे आपको how you can get Canadian job offer Canada job offer obtain करना easy है अगर आप step by चलेंगे ठीक है यह जो information मैं आप लोगो दे रहा हूं यह internet पर कहीं भी available नहीं है यह मैं आपने experience based claim दे रहा हूं